नमस्कार मैं हूँ मनमोहित राप देख रहे हैं प्रैसवारता एक नजर के खास पॉर्ड आज आपको मैं एक ऐसे शक्त से मिलवाने जा रहा हूँ जिनों ने अमेरिका का कई बार दोरा भी किया है कई बार घूमने भी गे हैं तो इसको लेके चर्चा करेंगे आम तोर पे ल अमेरिका की बात करें तो पहले तो आप यह बताएगे अमेरिका कंट्री है कैसी लोगों को बड़ी शंकाय रहती कि अमेरिका ऐसा है वैसा है आप खुमिया बताएगे मैं तो पहले सबी दर्शकों को नमस्कार करूँगा आपके चैनल के माद्यम से तो मैं बहां का जो सिस्टम है वो बहुत ही बड़ी है इंडिया से बहुत ज़्यादा बड़ी है हम दो सो साल लगबग पीछे हैं दो सो साल वो हमारे से आगे हैं कंपारिजन कर दो नहीं सकते हैं हम लोग सड़कें लगालो सacia날 लगा लो एजूकेशन लगालो लगा obstacles लगालो किसी भी से स्टेज़ पर हम उसकों कंपारिजन नहीं कर सकते इंडिया के साथ है ट्रांसपोर्ट की बात की जाए तो जिस तरह से यहां टांसपर्ट सर्विसेज हैं, क्या वैसी वहीं है या वहां कुछ डिफरेंट है? बाकी आप उसके लिएक नैक्टर नहीं है, बस ड्राइवर के पास आपने पैसे डालने हैं, और पैसे डालते ही आप अंदर चले जाना, कोई और कुछ नहीं है, टांसपोर्ट बहुत ही बढ़िया है, और इंटरनेर ने यहां आपको पता जाज़ता है, भी कौन से स्टॉप क्रॉस करने के बाद हमारे पास पहुंच जाएगी कि वहां लोग बाइक चलाते हैं या गाड़ी चलाते हैं अगर बाइक चलाते हैं तो कहां चलाते हैं और सैंकल के अगर बात कीजिए सैंकल वीदेशों में बहुत देखने को मिलता है तो सैंकल के लिए क्या कोई अलग या ट्रांसपोर्ट बस ट्रांसपोर्ट है और साइकल जो चलाने का तरिया है वो फुट पाथ के उपर चलाएंगे बिलकुल नहीं चला सकते हम साइकल सड़के उपर अगर सड़के उपर चलाना है तो वहां किनारे के उपर ग्रीन पटी होगी और उसके उपर बाइक लिखा होगा तो हम उसके उपर साइकल चला सकते हैं अदरवाइस हम सड़ के उपर साइकल नहीं चला सकते और हम फुट पाथ के उपर साइकल चलाएंगे वहीं फुट पाथ पर पैदल बाले चलेंगे उसके साथ से हम अपना साइकल क्रॉस करेंगे जहां तक सड़ क्रॉस करना है ज उसको पुश करना पड़ेगा पुश करने के पस्चाहत जैसे पैदल वालों की क्रॉसिंग आएगी तो पैदल का निशान आएगा तो आप तब आपकी सड़क क्रॉस कर सकते हो अधरवाइज आपको वेट करना पड़ेगा और जब जो गाड़ियां है अगर जब आप क्रॉस कर ले हो तो कम से कम आपसे गाड़ियां 20 स्फुट की दूरी पर आइटोमेटिकली रुक जाएंगी और गलती से भी मान लीजिए आप जैबला क्रॉस से कोई बज़र्ग आदमी है गलती से क्रॉसिंग गर लग गया उसने बटन नहीं दबाया तो भी गाड़ियां आइटो से लोग भागते हैं तो अगर एक बच्चे की बात की जाय alphabet तो साल का पचाब साथ-साथ-साथ-साथ-हजार पया करना कहीं जो है—एक परिवारभ पर पीण स्प्धर पहा कैसा है जो सिस्टम कि हम वहां की बात करें मैं personally schools में गया हूँ elementary school है primary school है और secondary schools है university है तो मैं primary school में भी गया हूँ elementary school का भी मैंने भी देखा है जो वहाँ primary school है उनका सारा study free है उनकी books free है नमबर दो उनको एक एक laptop दिया जाता है पहली से लेके 12 तक 12 तक laptop भी उनको उन्होंने अपना जो home work है उसी के उपर submit करना है otherwise जो बच्चा है अगर home work उसने submit नहीं करया तो उसके parents को एक message आ जाएगा mobile के उपर और उसके laptop पर ही message आएगा कि भी आपने home work submit नहीं करया और जो सारा कुछ free है books है और खाने की बात करें यहाँ India के अंदर तो मिड़े मील के नाम पर हम खिचडी दलिया वगरा देते हैं तो वो हम कह देते हैं हमने मिड़े मील अप शुरू कर दिया परन्तु वहाँ breakfast दिया जाता है breakfast में सब कुछ उनको free है और उसके अलावा अगर जो दिपैरे lunch होता है lunch के समय भी उनको वो ही proper diets और nutrition दिये जाते हैं पहले डाक्टर की एक टीम है डाक्टर की स्कूल के अंदर होती है जो वो चेक करती है खाने को खाने उसके बाद वो distribute किया जाता है ऐसे नहीं है कि दो आंगनवाडी वाली लगा दी और खाना बना लिया यसा कुछ नहीं है बनके आएगा उसको चेक किया जाएगा चेक करने के बाद बच्चों को distribute किया जाता है सबसे बड़ी बात health system health system बड़ा डगमगाया हुआ है हम हर्याना की बात करें अलगलग राज्यों की बात करें अमेरिका में health system कैसा है किस तरह की ambulance services है किस तरह की hospital है अगर कोई admit होता है क्या पे करना पड़ता है और medical दवाईया क्या rate पड़ती है किसी को जहां तक जो मेरे जैसे जो tourist आदमा बेक्ती जो जाता है tourist पे जा कोई और आदमी जो बिना बहां का नागरिक नहीं है उसके लिए तो वो expenses है बहां का जो hospital है वो खरचा ज्यादा मेंगा है अगर हम बहां पर बहां के नागरिक हैं नागरिक होने के नाते अगर हम अलाज करते हैं तो सारा कुछ पिरी है हम अगर phone करते हैं ambulance हाजाएगी ambulance हमें उसी time दस मेंट के अंदर ले जाएगी और उस hospital में हमारा इलाज होगा भो भी फिरी होगा और वो उसी ambulance को phone करेंगे वो ambulance हमें बापस छोड़के घर जाएगी कोई charges नी लिये जाएगे इवन दवाई के भी पैसे आप से नी लिये जाएगे सारा कुछ सीनिस उनके citizen होने के नाते मैं अगर PR नहीं हूँ वहां का citizen नहीं हूँ तो मेरे को expenses देने पड़ेंगे और costly है वो मेरे लिए क्योंकि हमारा डॉलर पचासी रुपे चला गया है तो पचासी रुपे इसाब से तो मैं इंडिया के इसाब से काउंट करूँ तो मेरे को एक दवाई 96 डॉलर की लेनी है तो कम से कम 8 के से 10 या रुपे की बनगी वो वो वहां के 96 रुपे हैं सारे तो वहां ये सिस्टम बहुत ही अपने लिए महिंगा है पर उनके लिए बिलकुल फिरी है जो वहां के लेनी है बच्चे से लेकर अगर किसी के गर में कोई बच्चा पैदा हो गया बच्चा पैदा है होस्पिजल में पैदा हुआ तो फ़स्क तीन साल तीन साल तक का बच्चे का खर्चा गॉवर्मेंट देगी एक हजार डॉलर उसको पर मंत उस बच्चे की फीडिंग के लिए उसके खाने पीने के लिए तीन साल तक उसके घर में आएंगे सबसे बड़ी बात टेक्स सिस्टम कैसा है कुर्कि आप जानती है कि अगर भारत की बात की जाए तो जी एएस्टी जोरी tax story मामले कई हैं क्योंकि लोगों के सोच होती है कि जब हमें सरकार की तरफ से return में वापिस कुछ नहीं मिलता तो pay क्यों करे कई काला बाजारी भी होती है अमेरिका की बात करते हैं अमेरिका में tax system कैसा है जहां तक tax system की बात करते हैं बहां पहले ही बात है salary जो आपको देनी है वो tax के काट कर ही दी जाएगी उसमें कोई return बरने की जूरत नहीं है यहां return बरनी है वहां जो salary आपको दी जानी है per hours के काम पर दी जानी है मैंने Honda company में भी मैं गया था कार वाशिंग पर भी मैं गया था काफी जगा पर मैंने विजिट करा है तो वहां पर जो उनसे बात करी तो वो बता रहे थे भी के हमें जो tax अगर 8 गंटे हमारी minimum duty है 8 गंटे से उपर computer में जब हाँ हादरी लगाएंगे दस मिनट ऊपर चलेगे तो हमारे दस मिनट के पी पैसे उसमें एड हो जाएंगे और जब हमें salary दी जाएगी या weekly salary भी देती हैं कुछ कुछ monthly salary देती है जो weekly salary है वो आपको उसमें tax काट कर जितना आपका tax बनेगा वो काट कर दिया जाएगा और आप जो सर्मान purchase करोगे Walmart वगरा से किसी mall से तो वो भी tax उसके उपर लगकर जो minimum tax है तीन परसेंट दो परसेंट जो उसके उनसार है कई malls है 99 cents है एक dollar tree है उन पर कोई tax नहीं लगता उन पर जो समान खरीते हैं उनका rate ही fix है एक dollar में ये समान है ये उस पर कोई tax नहीं लगता है परन्तु इंटरनेट से ना जुड़े होने के कारण वो government को शो नहीं होते गौवर्मेंट को शो नहीं होता भी इतना किसे कितना पैसा टेक्स लिया है मान लीजिए हमने होटल में खाना खाया होटल में हमारे से tax ले लिया उसने 10 डॉलर या 10 रुपए या इंडिया के अ अंदर तो हमें तो पर्ची दे दी उसने GST लगा के यहां उसने पे करया की नहीं करया यहां पर यह सिस्टम है वहां जो उनका जो सिस्टम है जो कंप्यूटर है वो इंटरनेट से जुड़े होने के कारण उसी टेम वो 10 डॉलर उनके पास चलेगे जो टेक्स का गया है उस 65 साल का हो गया और 65 साल तक उसका सीनियर सिटिंए उनकी काउंट की जाती है बाँयूमर 65 साल के बाद उसको पैंशन दी जाती है और 960亲 डॉलर उसको को 960 डालर आपको मिलने ही मिलने यानि 70,000 के आस पास हर बज़ूर को पेंशन मिलेगी माँ लग बग बग इतने मिलनी है वो इंडिया में भी आगर आ जाता है इंडिया में भी आ जाता तो उसको 50% पेंशन भी मिलेती रहेगी अगर मैंने उन से बात करी कुछ senior citizen से वहां के जो रहने देवारे थे अगर कैते हैं हम इंडिया वापस चले जाते हैं यहां थे हमें 20-20 साल होगे अब हम 75-70 साल के होगे एक तो 76 साल गा था तो हमें 50 center pension इंडिया में भी यह government देगी क्या लगता है कि foreign की जो टेक्नलोजी है अमेरिका की जो टेक्नलोजी है अभी तक भारत में अपनाई भी गई है अपने मंत्री और जो अपने chief ministers हैं जो अन लेबर मिनिस्टर हैं हमारे MLS भी कई जाते हैं तो center minister भी कई भॉरन के टूर का जाते हैं और सरकारी खर्चे पे भ करनाई लाते हैं प्रन्तु इंडिया केंदर अडौफ्ड नहीं करते इंडिया के अगर वो अटॉप्ड करें और वो अपने expenses कम करके इनिडिया में अपने अडौप्ड करना शुरू कर दें तो हमारा इंडिया कई ना कई निस्दीग पॉइंच सकता है बराबरी तो नहीं मैं कि खाने पीने की बात करूं तो एक फैमिली पांच मैंबर थे हम फैमिली के अंदर पांच से छे मैंबर थे हमारा औस्तन खर्चा खाने-खाने का सिरफ 500 और शेश सो रुपय था यह निके 500 डॉलर 600 डॉलर अप्रॉक्सिमिली हमारा खर्च था हम दूद भी पीते थे अब मैं आलू की बात करूँ आलू एक वहां किलो का साब नहीं चलता वहां पॉंड के साब चलता है एक पॉंड जो एक डॉलर का मिलता था जो है नौन वेज़ और जो आलू है वो दो डॉलर का एक पॉंड मिलता था तो आलू की आपा सब्जी की नौन वेज़िटेरियन करे तो भी नहीं के जो हमारा खर्चा था हम वेजिटेरियन थे लगबा किसी कोई नहीं खाता था तो वो अंडा वगरा जूरूर्म गा लेते थे पर उन्तु बहुत ही चीप है खाना और वो जो खाना होगा शुद्ध होगा खाना आपको बिलकुल शुद्ध खाना अगर वहां भी जो है जो आपका जो सब्जियां वगरा मार लेने जाते हो मौल वगरा में तो वाल मार्ट वगरा में वो डेड़ फुट सड़क से नीचे दर्ती से उपर रखी जाएंगी नीचे बिलकुल दर्ती के उपर जैसे जहां इंडिया के अंदर अपने पली विशागे बोरी विशागे नीचे रख दी जाती हैं वहां ऐसे सब्जी रखना लावनी है आपको हेल्थ जो इंस्पेक्टर है वो ही चलान कर सकता है आपका और वो बंद कर सकता है वो डेड़ फुट कम से कम धर्ती से उपर बनी होगी और पूरी चिल्ड होंगी वहां का जो भी समान होग और प्यास की बात करें प्यास कम से कम चाड़े 400 ग्राम का था वाइट और रेड प्यास थे तो मैंने वो देखे उनके वीडियो भी मैंने बना के बेजी तो वो काफी ने के healthy food है नूट्रेशन फुल है उनकी checking होती है अपने यहां तो सारा यूरिया डालके उसको बना दिय जाता है तो यूरिया वाली कोई ऐसी उनमें बात नी थी उनमें कोई नेच्रल जो सब्जी होती है वो सारा कुछ सबानता है खाना जो है उनका पोस्टिक है पूरा पोस्टिक चेक किया जाता है मान लेजिए एक होटल के अंदर आप चले गए होटल में क्या है आपने समोसा बगरा है, सब कुछ इंडियन फूड भी मिलता है बहां, इंडियन फूड भी है, इंडियन लोगों ने दखान कर रखी है, तो जो मान लेजिए, वहां एक हेल्थ इंस्पेक्टर आ गया, उसी टेम आपके बैठे ही, तो हमारे साथ हुआ है ऐसा, तो वो इंस्पेक्टर ने उसको कार्ड दखाना है, और कार्ड के साथ, उसके चार आदमी चलने अंदर, अंदर चालोंने सारे कॉर्नर्स चेक करने, उन्होंने टॉर्च मार के देखना है, अगर एक कौकरेच भी मिल गया आपको, वहां, और आपके जो सफाई है, वो भी सफाई भी देखनी है, अग अगर तीन चलन कर दिये गए, आपके लगातार, तो तीन बार आपके एक साल के अंदर होगे, तो आपका दकान का लसन सरद हो दिया आएगा, और उसको सील लग जाएगा, आपको ओड में चले जाएगा, तो बिलकुल हमने आपको अमेरिका के लाइफ के बारे में बताया ह कि अमेरिका में ट्रांसपोर्ट सर्विसीज कैसी होती है, हेल्ठ सरविसीज कैसी होती है, एज़ूकेशन सर्विसी और अगर आपने वहाँ गलती की, तो किस तरह का चलान hoगा आपका लाइसेंस भी गैंसल हो सकता है, तो ये तमाम बाते हमने रमेश पुरीजी से जानी है क्योंकि इन्होंने डेड़ महीने तक जो है अमेरिका का पुरा टूर की है तो वीडियो को शेर जू कर दिजी ताके अधिक से अधिक लोगों तो कि जान कई पहुंजाए बहुत बहुत बहुत